नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे खास कार्यक्रम Desh Deshantar में। मैं हूँ कवीन सचान और आज बात होगी भारत की पड़ोसी देशों के साथ नीति को लेकर। भारत अपने पड़ोसी देशों को सर्वोच्च प्राथमिकता प्रदान करता रहा है और पड़ोसी देशों के साथ संबंध भारत की विदेश नीति के केंद्र में रहे हैं। 26 मई 2014 को जब नरेंद्र मोदी सरकार ने शपथ ली, उस वक्त सभी सार्क देशों के तत्कालीन प्रमुख उपस्थित थे और इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए मोदी सरकार ने पड़ोसी पहले की नीति अपनाई। मोदी सरकार ने बांग्लादेश से लेकर नेपाल और पाकिस्तान से लेकर चीन के साथ संबंधों को सुधारने और पुराने विवादित मुद्दों का हल ढूँढने की दिशा में तेजी के साथ प्रयास किया। खासतौर पर पाकिस्तान के साथ आतंकवाद और सीमा मुद्दों को सुलझाने के लिए कई प्रयास किए गए, हालाँकि उनके नतीजे उस तरह से नहीं मिले। आज समझेंगे कि देश में पिछले चार वर्षों में मोदी सरकार की विदेश नीति कैसी रही है, दुनिया और खासकर पड़ोसी देशों के साथ ये नीति कितनी कारगर रही है, विदेश नीति के लिहाज से क्या अहम बदलाव पिछले चार वर्षों में हमने देखे हैं और उसका असर क्या होगा। हमारे साथ तीन बेहद खास मेहमान हैं। राणा बनर्जी साहब हैं, पूर्व विशेष सचिव, कैबिनेट सचिवालय, भारत सरकार। स्वागत है सर आपका। विवेक काटजू जी हैं, पूर्व राजदूत हमारे साथ, आपका स्वागत है। प्रोफेसर हर्ष वी पंत हैं, प्रमुख हैं स्ट्रेटेजिक स्टडीज ओआरएफ से। हर्ष, आपका भी स्वागत है। शुरुआत में करना चाहूंगा काटजू सर आपसे, जिस तरीके से इस चार साल का कार्यकाल रहा है और जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा कि जब शपथ ग्रहण सरकार का हुआ था और सार्क देशों के प्रतिनिधि वहां पर थे, इशारा कुछ मिल रहा था, लेकिन इस चार साल में विदेश नीति कैसे आप देखते हैं और कहां पर हम खड़े हैं?
मोदी जी ने जब शपथ ग्रहण करी तब उन्होंने ये साफ सिग्नल दिया था कि पड़ोसी देशों को वो प्राथमिकता देंगे, और ये ठीक भी है विदेश नीति के लिहाज से, क्योंकि कहा, कहा जाता है कि विदेश नीति की जो असल परीक्षा होती है वो पड़ोसी देशों के साथ संबंधों को लेकर होती है। अब हमें देखना है कि मोदी जी ने इस परीक्षा में कैसा किया। मेरा मानना है कि अगर पूर्ण रूप से आप देखें इन चार वर्षों में तो मोदी जी की सरकार ने जो प्रयास किए वो उचित प्रयास थे, और हमने जो अपने संबंध जैसे बांग्लादेश के साथ अच्छे स्तर पे हम ले गए हैं वो भी एक सफलता है। अ, हाँ, पाकिस्तान का आपने जिक्र किया, उसमें अगर आप देखें तो 2015 तक मोदी जी ने प्रयास ज़रूर किया था, वो यहाँ तक कि लाहौर भी गए थे, लेकिन पाकिस्तान की जो नकारात्मक नीति एक वो पारंपरिक है वही चली, और उसके बाद 2016 में पठानकोट में हमला हुआ और उसके बाद आतंकी हमला उरी में हुआ।
हम्म, जी,
तो वो जो सिलसिला गड़बड़ाया, वो पाक, उसका श्रेय पूरा पाकिस्तान को जाता है, उसका कारण पाकिस्तान है।
चीन के साथ, चीन भी बड़ा पड़ोसी है, चीन के साथ जो अब प्रयास हो रहे हैं वो मुझे लगता है उचित है। वुहान में जो बैठक हुई वो अच्छी है। अब देखना है कि वुहान की बैठक से क्या उसमें क्या ठोस परिणाम हमें आते हैं।
आते हैं।
श्रीलंका को अगर आप देखें तो उनके साथ भी संबंध अब सुदृढ़ हो रहे हैं, आर्थिक उसमें एक कंटेंट आ रहा है जो अच्छा है। हाँ, मालदीव्स के साथ हमें मुश्किलात हैं और उस पर अब हमें ध्यान देना पड़ेगा। नेपाल के साथ अभी मोदी जी की यात्रा हुई, बड़ी सफल यात्रा थी, उसके पहले प्रधानमंत्री ओली आए, तो मुझे लगता है जो एक बीच में जो एक थोड़ी खटास आ गई थी वो अब ख़त्म होगी। अब एक चीज़ जो हमें याद रखनी चाहिए वो ये कि पड़ोस, जब एक ऐसा विशाल देश है जैसा हम हैं और उसके साथ पड़ोसी हैं, छोटे चीन को अगर आप छोड़ दें, वो छोटे पड़ोसी हैं, तो उनके साथ जो डीलिंग करनी पड़ती है वो बहुत सेंसिटिविटी के साथ करनी पड़ती है।
जी।
उनको कभी ये नहीं दिखाना चाहिए कि हम आपके बड़े भाई हैं, उनको साथ लेकर चलने का प्रयास होना चाहिए। और मुझे लगता है मोदी जी वही कोशिश करने, वही कोशिश कर रहे हैं, जैसे वो कहते हैं सबका साथ सबका विकास भारत में, वैसा ही पड़ोस में भी करना चाहते हैं।
जी। राणा जी सर, जैसा कि कहा काटजू सर ने कि पड़ोस के साथ सबसे पहले हम रिश्तों को देखते हैं और थोड़ा सा और आगे बढ़ें और दुनिया के नक्शे के लिहाज से देखें, और पिछले चार वर्षों में जैसा कि विदेश मंत्रालय ने कहा कि एक सौ बानवे देश, जिनमें से एक सौ चौरा, एक सौ छियासी ऐसे देश जहां पर ज़्यादातर दस साल या बीस साल का अंतराल रहा, लोग नहीं गए, प्रतिनिधिमंडल की वार्ताएं यात्राएं नहीं हुई हैं। इस दिशा में जो प्रयास हुए हैं वो कितने कारगर रहे और उनकी जिस तरीके की ज़रूरत थी, क्या उस तेज़ी के साथ हम वहाँ पर बढ़ते दिखाई दिए हैं?
जी हाँ, कुछ कुछ हद तक अवश्य। काटजू जी ने बहुत ही संतुलित समीकरण एक दिया पड़ोस के बारे में। और जहाँ तक विश्व का अगर हम देखें तो सबसे बड़ी उपलब्धियों में हमारे लिए ये है कि हमारे प्रधानमंत्री एक प्रमुख निर्धारक की हैसियत से उन्होंने विदेश नीति में एक देश, विभिन्न दुनिया के जो बड़े देश हैं उनके प्रमुख नेताओं के साथ व्यक्तिगत संपर्क स्थापित करने में एक बहुत ही अच्छा किरदार निभाया है। लेकिन अब हमको ये देखना है कि इसके ठोस परिणाम पारस्परिक संबंधों में किस प्रकार कार्यान्वित होते हैं। उसमें कमी बेशी है तो एक मिश्रित समीकरण नज़र आता है। जैसा कि उदाहरण स्वरूप अगर हम लें संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के साथ जो गहराव आया है संपर्कों में, इस गहराव को सिंबॉलिक आकार से प्रैक्टिकल उसमें लाने के लिए ज़रूरी है कि कुछ और संपर्क बढ़ें जो जो रक्षा सामग्री वगैरह की बात है, उसके केवल अधिग्रहण की नहीं बल्कि जो यहाँ मेक इन इंडिया की बात होती है उसमें जो है कुछ पार्टनरशिप एग्रीमेंट्स जो प्रमुख कंपनियाँ हैं संयुक्त राष्ट्र अमेरिका की, जैसे लॉकहीड मार्टिन है और भी हवाई जहाज़ों की कंपनियाँ हैं और स्पेयर पार्ट्स बनाने की कंपनियाँ हैं, जिनके साथ अगर हमारे एंटरप्रेन्योर मिल के काम करें तो इस पे और जल्दी से अगर डिसीजन वगैरह हो जाए तो ये संपर्क और सुदृढ़ हो सकते हैं।
हम्म। ओके।
तो इसी तरह एक माइनस पॉइंट भी है कि अब संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के साथ घेराव आया है संपर्क में, तो रूस कुछ हमसे नाराज़ हो गया है या कुछ दूरी दिखाने की प्रयत्न कर रहा है, एटलीस्ट कुछ रीजनल एरियाज़ में, जैसे ईरान के साथ संपर्क या Pakistan के साथ संपर्क उन्होंने फिर से शुरुआत की है। हमको एक संकेत दिया है कि भाई आप अगर बहुत हमसे दूर जाएंगे तो हम ये भी कर सकते हैं आपके साथ। तो ये इस तरह के उतार चढ़ाव हैं
नज़र आते हैं।
जी।
हर्ष, दो बातें जो दोनों लोगों ने कही हैं। विदेश नीति में क्या ये वाकई सच है कि पहले हमने देखा था कि जो हमारा झुकाव होता था वो आमतौर पर किसी एक पक्ष के साथ और उसके साथ दीर्घकालीन रिश्तों को लेकर रहा है, लेकिन मोदी सरकार के आने के बाद हमने तमाम जो मैं कहूँ कि धड़े या माने जाते हैं अलग अलग पॉइंट्स होते हैं, उन सब के साथ हमने बैलेंसिंग एक्ट करने की कोशिश की है और देश के हितों के लिहाज से, दीर्घकालिक हितों के लिहाज से हमने उन रिश्तों को मजबूत बनाने की दिशा में कदम उठाए हैं।
देखिए, ये मुझे लगता है किसी हद तक मोदी सरकार की एक उपलब्धि रही है और बड़ी उपलब्धि है कि जो अलग अलग घटक हैं उनके साथ हमारी जो पार्टनरशिप है, हमारा जो संबंध है, गहराए हैं, और उसमें कहीं पर जैसा अभी बनर्जी साहब जिक्र कर रहे थे कि आप एक क्रिटिकल बैलेंस बनाना पड़ता है आपको कि अगर एक तरफ अमेरिका के साथ आपके संबंध गहरा रहे हैं तो आप किस तरह से दूसरे देशों के साथ उसको पटरी पर लाने की कोशिश करते हैं। जैसे अभी जो दो इनफॉर्मल समिट्स हुए वुहान में और सोची में, वहाँ पर यह अटैम्प्ट है कि वापस से वो जो परेशानियाँ हैं चीन के साथ या रूस के साथ वो दूर हों। तो कहीं पर वो जो एक बैलेंस हमने बनाया है ग्लोबली, और अगर आप किसी रीजन में चले जाएं जैसे वेस्ट एशिया में अगर आप चले जाएं तो वहाँ भी ये देखने को मिलता है कि आपने कैसे ईरान के साथ, इसराइल के साथ और सऊदी अरब और गल्फ़ कंट्रीज़ के साथ वो बैलेंस बनाने की कोशिश करी है। तो उसके जो आप परिणाम हैं मुझे लगता है वो दूरगामी होंगे और आने वाले समय में दिखाई देंगे। लेकिन ये अपने आप में एक डिप्लोमेसी के लिए अचीवमेंट होता है अगर आप ये कर पाएँ इफेक्टिवली। और यहाँ पर मुझे लगता है मोदी सरकार काफ़ी इफेक्टिव रही है इस, इस बात को कन्वे करने में कि हम प्रैग्मेटिज्म के बेसिस पर सारे देशों के साथ अपने संबंध आगे बढ़ाने में सक्षम हैं।
काटजू सर, कितना इसको आप इससे सहमत हैं और किस तरीके से देखते हैं? क्योंकि जब जब भी रिश्तों की बात आई है और आपके पास लंबा अनुभव रहा है, किसी एक देश को हम जब साधते हैं या रिश्तों को आगे बढ़ाते हैं तो जो दूसरा खेमा है कई बार नाराज़ भी होता है, लेकिन कहा जा रहा है कि पिछले चार सालों में इन तमाम नाराज़गियों को दूर करने के प्रयास भी हुए और बैलेंसिंग के लिहाज से काफ़ी बेहतर संतुलन साधा भी गया है।
देखिए, मुझे याद है विश्वनाथ प्रताप सिंह प्रधानमंत्री थे, उन्होंने कहा था politics is the art of management of contradictions.
विदेश नीति में एक जो परीक्षा होती है वो ये कि जैसे आपने कहा कि कॉन्ट्रडिक्शंस अगर हो जाएं आपके दोस्तों में या उन देशों में जिन, जिनमें आपके हित बहुत इन्वॉल्व हैं, तो उनको मैनेज करना पड़ता है।
जी।
और मोदी सरकार ने ये विशेष रूप से कोशिश की है। इस वक्त हमें हम इस स्थिति में इस इस स्तर पे हैं कि हमारी प्राथमिकता है कि हर देश से हमारे संबंध ठीक हों, क्योंकि जो हम डेवलपमेंट जर्नी चाहते हैं उस जर्नी के लिए हमें कुछ ना कुछ ज़रूरत है हर देश से।
हम्म। हम्म।
अमेरिका से टेक्नोलॉजी, कैपिटल, डिफेंस के लिए, रूस से भी डिफेंस, स्पेस, सिविल न्यूक्लियर, चीन को हम नहीं छोड़ सकते।
हम्म। हम्म।
और इस वक्त तो ये कॉन्ट्रडिक्शंस इन देशों में बहुत बढ़ रहे हैं।
जी।
हमें ये कोशिश करनी चाहिए, और मुझे लगता है मोदी जी की सरकार वही कर रही है कि इनके आपसी झगड़ों में हम नहीं पड़े, इन सब के साथ बायलैटरली द्विपक्षीय संबंध हम बढ़ाते रहे, और वही हम कर रहे हैं।
हम्म।
हाँ, मुश्किल तब पड़ती है जबकि एक देश दूसरे देश के खिलाफ सैंक्शंस लगाना शुरू कर देता है, जैसे अमेरिका कर रहा है रूस के साथ और फिर ईरान के साथ, इसमें और ईरान के साथ भी हमारे हित हैं, इसमें फिर कठिनाइयाँ आती हैं।
ईरान को लेकर। हम्म।
और कूटनीति का की सफलता तभी है जब इन कठिनाइयों के बीच से हम नेविगेट कर लें।
हम्म।
कुछ हद तक हम कर चुके हैं, लेकिन आने वक्त आने वाले वक्त में हमें ये नेविगेशन जारी रखना पड़ेगा, क्योंकि इस वक्त जो ट्रंप साहब हैं, राष्ट्रपति ट्रंप, उनके तेवर तो आप जानते ही हैं कैसे हैं, उस पर मैं क्या कहूँ, वो तो दुनिया के सामने।
हम्म। जी जी। राणा बनर्जी सर, संपर्क के मामले पर कनेक्टिव कनेक्शंस को लेकर और जिस तरीके से मैं कहूँ कि रिश्तों की जमी धूल को हटाने की जो बात कही जाती है कई बार, प्रधानमंत्री विदेश दौरों पर गए, अलग अलग लोगों से मिले, प्रतिनिधियों के साथ देशों के उच्च स्तर पर मुलाकातें हुई हैं और साथ ही वहाँ की जनता जो भारतीय प्रवासी वहाँ पर थे उनके साथ भी संपर्क साधा गया। पड़ोसी देशों के साथ आमतौर पर यह कहा जाता है, ऐसा आरोप लगता रहा है कि पहले हम उनको टेकन फॉर ग्रांटेड के तौर पर लेते रहे और जब ज़रूरत होती थी तब हम ज़्यादा उन पर फोकस करते थे। इसमें कितना बदलाव और इसका कितना इम्पैक्ट आप देखते हैं आप?
एक तो ये बात सच नहीं है, ये इसलिए होता था क्योंकि जैसा कि काटजू सर ने शुरू में ही कहा कि चूंकि भारत एक बड़ा देश है तो एक बिग ब्रदर वाली बात आ जाती है पड़ोस के रिश्तों के में, कुछ हम ना भी करें तब भी वो बात वहाँ पे उछाल दी जाती है। तो इसको बैकग्राउंड में रखते हुए अगर हम देखें तो पड़ोसी देशों के साथ चेष्टा तो पूरी रही है, लेकिन दुर्भाग्यवश कहा जाए, अब थोड़ा सा सुधार भी हो रहा है, लेकिन बांग्लादेश और भूटान को छोड़ के बाकी जो हमारे पड़ोसी देश हैं उनके साथ तनाव बने रहे हैं।
हम्म।
खासकर नेपाल के साथ भी शुरू में कुछ गलत फहमियाँ रहीं, अब उनको सुधारने की कोशिश की जा रही है। Pakistan के साथ तो प्रगति हो ही नहीं पाई क्योंकि आतंकवाद का मुद्दा एक दीवार जैसा बना रहा और उनकी बोध में ये जो हमारी नीति है जिसको कहते हैं कि मर्दानगी दिखाने वाली बॉर्डर पे, ये भी काम नहीं आई है क्योंकि उनकी तरफ से भी उतनी ही ज़्यादा सशक्त तरीके से उन्होंने उसका जवाब देना देने की ठानी है। अंततः मतलब अपनी जो उनकी अंदरूनी जो प्रजा है उनके सामने वो भारत के सम्मुख कमज़ोर नज़र नहीं आ सकते, तो इसलिए उस पर एक तनाव बना हुआ है। दूसरी बात, आतंकवाद को लेकर एक सिलेक्टिव वे में वो अभी भी काम वहाँ से चल ही रहे हैं जो कि भारत के हित में नहीं है। तो जब तक इसमें कोई बदलाव नहीं आता है तो रिश्तों में सुधार आना बहुत मुश्किल लगता है। लेकिन बाकी मुल्कों के साथ हो सकती है सुधार, हो सकता है। और अब सार्क को भी दोबारा से मिलने की बात है, टाइम आ गया है, Pakistan में सार्क की मीटिंग होनी है, तो अगर ये शुरुआत ली जाती है तो हो सकता है कि फिर से सुधार की कोशिश शुरू हो सके।
जी हर्ष, क्योंकि जिस तरीके से विदेश नीति रही है और Pakistan को लेकर मैं ख़ासतौर पर जिसका जिक्र बनर्जी सर ने किया, आतंकवाद को लेकर Pakistan को प्रेशराइज करने की बात हो अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर, उसका असर हमने पिछले चार वर्षों में किस तरीके से देखा है और जिस तरीके हाल में किताब भी आई है जो कि दुलत साहब और वहाँ के दुरानी साहब की जो जिक्र उन्होंने किया है कई मसलों को लेकर, उसके परिप्रेक्ष्य में अगर मैं समझने की कोशिश करूँ तो उसका इम्पैक्ट यानी कि भारत की विदेश नीति का इम्पैक्ट आतंकवाद को लेकर Pakistan पर कितना और किस तरीके का रहा?
देखिए, जो आतंकवाद का जो प्रश्न है ये मुझे लगता है काफ़ी महत्वपूर्ण रहा है पिछले चार सालों में। और हम्म। अगर आप मोदी सरकार की जर्नी देखें तो एक लेज़र लाइक फोकस रहा है आतंकवाद को as as an international problem project करने में। तो कहीं पर वो अंतर्राष्ट्रीय समस्या जब अंतर उन्होंने हर जगह प्रोजेक्ट करने की कोशिश करी है उसमें उनको काफ़ी सक्सेस मिली है। तो अगर आप इसको देखें बायलैटरली तो हर देश जो अब भारत के साथ आ जाना चाहता है वो भारत के जो आतंकवाद का प्रश्न है उसमें भारत की भारत के साथ खड़ा हुआ है। दूसरा, अगर आप कुछ जो Pakistan के खास मित्र देश हुआ करते थे उनके साथ भी भारत इस बार उनको भी कन्विंस करने में सफल हुआ है कि जब तक Pakistan आतंकवाद का साथ नहीं छोड़ेगा तब तक उस भारत के संबंध Pakistan के साथ सही नहीं हो सकते। तो कहीं पर वो जो टर्म्स ऑफ इंगेजमेंट थी उसमें बदलाव आया है और Pakistan अपने आप को अलग थलग महसूस करने लगा है। आप ये देखिए, जब ब्रिक्स का जो प्रीवियस समिट हुआ था उसमें भी डिक्लेरेशन जो आया था वो खासकर टारगेटेड आया था पा, Pakistan बेस्ड ऑर्गेनाइजेशंस के लिए।
जी।
तो कहीं पर वो जो फोकस रहा है आतंकवाद पर और Pakistan को प्रोजेक्ट करने का as a problem, as an epicentre of terrorism, वो मुझे लगता है मोदी सरकार ज़रूर उसमें ग्लोबल डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट में सक्सेसफुल रहे हैं।
अब सवाल यह है कि आगे आने वाले जो समय है उसमें किस तरह से एंगेज किया जाएगा इसको और क्या जो जो शक्तियाँ जिन जिन जिनके द्वारा भारत ये दबाव बनाने की कोशिश कर रहा है वो सफल हो पाएगा या नहीं। अभी तक तो Pakistan ने इसका जवाब नेगेटिव में दिया है, पर उनकी अंदरूनी भी अपनी समस्याएं हो सकती हैं। तो मुझ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जो एक प्रोजेक्टेड अप्रोच रहा है भारत का और इस सरकार का अंतर्राष्ट्रीय और Pakistan से जो टेररिज्म उभर कर आया है उसके उस, उसके परिप्रेक्ष्य में सफल रहे सफल रही है भारत की कूटनीति। आ, अब लेकिन भारत ये भी इस बात से भी वाकिफ़ है कि इस समय सबसे महत्वपूर्ण देश चीन है और चीन के जो सपोर्ट Pakistan के पास है उसके पहले अमेरिका हुआ करता था और अब चीन है। और वो मुझे लगता है वो जो एंगेजमेंट है भारत की चीन के साथ इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाती है कि वो न सिर्फ एक ग्लोबल बैलेंसिंग एक्ट के तौर पर, पर भारत के जो पड़ोसी देश हैं उनमें क्या हो रहा है और ख़ासकर Pakistan में क्या हो रहा है उसमें चीन किस तरह का रोल प्ले करेगा आगे, आगे आने वाले समय में बहुत महत्वपूर्ण है।
काजू सर, Pakistan और आतंकवाद को लेकर और ख़ासतौर पर चीन जिसका जिक्र हर्ष कर रहे थे, भारत का कद किस तरीके से आप देखते हैं पिछले चार वर्षों में इस मसले को लेकर दुनिया के अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर, और साथ ही साथ जो अलग अलग चार मैं कहूँ कि एक्सपोर्ट कंट्रोल रजीम रही थी उसकी में से तीन की सदस्यता भारत को मिलना, और एक बड़ा आंकड़ा है कि चौदह लाख करोड़ की पूंजी विदेश से भारत में आई है निवेश के तौर पर, विदेश नीति के लिहाज से इस एक पैरामीटर में मैं कहूँ इकोनॉमिक और आतंकवाद के मसले पर क्या है इसका नज़रिया?
देखिए, हमें ये भारत में रह के इतना महसूस नहीं होता है, लेकिन आज के दिन दुनिया भारत को एक महाशक्ति के रूप में देखने लगी।
हम्म।
हम उभरे हैं। चीन की राइज के बारे में बात होती है, लेकिन भारत का भी एक राइज हुआ है और आज के दिन दुनिया ये जानती है कि उसके हित भारत के हितों से जुड़े हुए हैं।
हम्म।
आतंकवाद के मसले पर कोई हमें दबाव ये नहीं डाल रहा है। मुझे नहीं लगता है कि कोई भी देश हमसे ये कह रहा है कि Pakistan के साथ बातचीत करो। हमने जो अभी तक नीति अपनाई है जैसे कि भाई Pakistan अब जो आतंकवाद फैलाता है उसको बंद करे, तभी बैठ के मसलों पर बातचीत हो सकती है।
जी।
हाँ, ह्यूमैनिटेरियन इश्यूज हैं, उन सब पर तो चलता रहेगा और चलना भी चाहिए, लेकिन जो सहयोग की बात है और डिस्प्यूट रेजोल्यूशन जिसे कहते हैं, इश्यूज रेजोल्यूशन, वो तभी होगा जब आतंकवाद बंद करो। पुरानी नीति ये थी कि भाई आतंकवादी हादसा हुआ, यहाँ पर एक एक जनता में एक आक्रोश आया, आक्रोश ठंडा हुआ, फिर वो सिलसिला शुरू कर दो। उससे हमें क्या मिला?
हम्म।
पहले वास्तविकता तो यही है, ये यही है कि मोदी जी ने भी कोशिश करी पहले,
हम्म।
कई प्रयास किए गए बातचीत के।
कई प्रयास किए, लेकिन आज के दिन मेरा मानना है कि हमें स्टैमिना दिखाने की ज़रूरत है। हाँ, देश में भी ये आवाज़ें उठ रही हैं कि Pakistan से बातचीत करिए, ये क्या वो किताब का आपने जिक्र किया, उस किताब में भी यही कहा गया है कि भाई terror and talks not going together, ये सब क्या है।
जी।
दरअसल बात यह है कि अगर एक सुनिश्चित नीति के तहत एक देश दूसरे देश पर आतंकवाद फैला रहा है तो क्या हम उसको कबूल करें?
हम्म।
क्या वो हमारे लिए एक स्ट्रेटेजिक सामरिक चैलेंज नहीं है? जब तक हम उसको ये नहीं मानेंगे तब तक हम कैसे उसको सुलझाएंगे, कैसे उसको बंद करेंगे?
हम्म।
तो मुझे लगता है कि हमारी जिस तरह मोदी जी ने चार साल विदेश नीति चलाई है और जिस तरह भारत का राइज हुआ इन चार सालों में ही नहीं, जो एक सिलसिला चल रहा है, पहली सरकारों ने भी योगदान दिया, ये तो सब मानते हैं, मोदी सरकार ने भी अपना योगदान दिया, बड़ा योगदान दिया, उससे जो हमारा मार्केट, जो हमारा बाजार अब उत्पन्न हुआ है, वो सब का एक, अगर आप उस सबको मिला के देखें तो आज की स्थिति भारत के लिए बहुत ही अनुकूल है विश्व भर में।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। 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 जी। राणा जी सर, आज जो अनाउंसमेंट हुआ विदेश विभाग की ओर से और मंत्री सुषमा स्वराज जी ने कहा, दो नए इनिशिएटिव एमईए की ओर से दिख रहे हैं, क्योंकि अब तक हम देखते थे विदेश नीति यानी सीमा रेखा के बाहर रिश्तों की बात होती थी और दूसरा देश के अंदर पासपोर्ट का काम होता था। उन्होंने कहा कि देश के अंदर अब उनकी कोशिश है कि गांव तक सरकारी स्कूलों में बच्चों के साथ डिस्कस करना विदेश नीति अलग अलग मसलों पर, और दूसरा हर भाषा में अलग अलग राज्यों तक चर्चा करना। असल में इसकी ज़रूरत क्यों पड़ रही है और इसके पीछे कारण क्या है, इंपैक्ट कहाँ पर देखते हैं?
ये तो बहुत ही सराहनीय है। अगर ये हो जाए तो आम स्कूलों में इस तरह के छात्र अगर सोचने लगे, बात करने लगे, उनको चर्चा के लिए सहयोग मिलता रहे तो ये तो हमारे देश के हित में ही होगा, क्योंकि यही बच्चे कल उभर के आएंगे तो इनकी सोच उजागर रहेगी पहले ही से।
हम्म।
आजकल हम देखते हैं कि ये जो बड़े बड़े स्कूल हैं, प्राइवेट स्कूल हैं, बहुत महंगे और कीमती जहाँ परिवारों के बच्चों को भेजा जाता है, वहाँ पर इस तरह की फैसिलिटी रहती है कि भाई आप मिनी यूएन बनाइए या शैम एक, एक ड्रामा करिए, बच्चों से ये सिखवाते हैं।
हम्म।
तो अगर ये और आम लोगों में, आम स्कूलों में भी इस नीति को कारगर किया जाए तो बहुत अच्छी बात होगी। एक और नई दिशा जिसका अभी तक जिक्र नहीं हुआ वो ये है लुक ईस्ट में जो है, हम जो आंचलिक दिशा है हमारी आसियान मुल्कों में, वहाँ पर भी जो है एक नई दिशा दी गई है।
जी जी। हम्म।
और इस बार अभी अगले शैंग्रीला डायलॉग में प्रधानमंत्री जाके वहाँ पे की नोट एड्रेस देने वाले हैं, हम्म। ये वहाँ पे वहाँ के मुल्कों की बहुत दिनों से मांग थी कि आपके या तो रक्षा मंत्री आए या मुख्य प्रधानमंत्री आए, आके जो है ये जो साउथ एशिया जो एशियन आसियान कंट्रीज़ हैं और जो साउथ चाइना सी के आसपास की जो मैरीटाइम नीति है इसमें भी भारत का क्या रवैया है इसको उजागर करने की ज़रूरत है। तो ये भी अगर किया जाएगा तो इससे काफ़ी इम्पैक्ट होगा।
हर्ष, वाकई एक्ट ईस्ट को लेकर जो सरकार हैं और अब जो की नोट उनका है प्रधानमंत्री जी वहाँ पहुँचेंगे, इसे कैसे देखते हैं? और इस दिशा में भी ऐसा लगता है कि प्रो एक्टिव होकर हमारा रोल इस वक्त नज़र आ रहा है और उसको बहुत बखूबी अंजाम दिया गया है पिछले कुछ वर्षों में।
हाँ, मुझे लगता है जो लुक ईस्ट को एक्ट ईस्ट बनाया है इस सरकार ने, वहाँ पर ये प्लान था कि हम किस तरह से भारत जो सिक्योरिटी गारंटर के रूप में उभरना चाहता था लार्जर इंडो पैसिफिक जिसको हम कहते हैं कम्युनिटी में, वहाँ पर कैसे भारत का इम्प्रिंट स्ट्रॉन्गर हो और कैसे भारत की जो इकोनॉमिक और पॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक ट्रैजेक्टरी है उसको स्ट्रेंथन किया जाए। तो मुझे लगता है वहाँ पर हम काफ़ी कारगर सिद्ध हुए हैं। हमारे अगर आप संबंध देखें, अभी जो आसियान के साथ सारे आसियान देशों के सारे आसियान मेंबर स्टेट्स आए थे रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन में हम पार्टिसिपेट किया था, तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट सिंबल था कि भारत किस तरह से एक बड़े इंपॉर्टेंट एरिया को डिप्लोमेटिक सिग्निफिकेंस दे रहा है।
जी।
और जब प्रधानमंत्री अब शैंग्रीला डायलॉग में जाएंगे और जो उनका जो भाषण होगा वो मुझे लगता है कहीं पर उन मुद्दों को टच करेगा जो वहाँ के देश काफ़ी समय से चाह रहे थे सुनना भारत के नेतृत्व से। और भारत का नेतृत्व अब जब आसियान से रिलेशनशिप की बात करता है तो वो बड़ी इंटरेस्टिंग बात कर रहा है। वो कह रहा है हम अपने नॉर्थ ईस्ट को कनेक्ट करना चाहते हैं साउथ ईस्ट एशिया से, जो मुझे लगता है बहुत पहले हो जाना चाहिए था, लेकिन हो रहा है।
जी।
और मुझे लगता है इसका इम्पैक्ट न सिर्फ हमारे नॉर्थ ईस्ट के लिए, बट अगर आप उसकी भारत की जो नेबरहुड पॉलिसी है उस पर भी काफ़ी इम्पैक्ट होगा, क्योंकि अब ये आर्ग्यूमेंट कि आप सार्क को ही नहीं देखें एक, एक प्लेटफॉर्म, बल्कि बिम्स्टेक को भी देखें, बे ऑफ बंगाल को भी देखें, वहाँ से आप कैसे बांग्लादेश और थाईलैंड और म्यांमार को कनेक्ट करते हैं नॉर्थ ईस्ट से, मुझे लगता है बड़ा इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है और उसका इम्पैक्ट बहुत दूरगामी होगा।
जी। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का हमारे साथ इस बेहद खास चर्चा में शामिल होने के लिए और समझाने के लिए कि असल में भारत की विदेश नीति इस वक्त क्या है, पड़ोसी देशों के साथ हमारे रिश्ते कहाँ पर हैं और हमें किस दिशा में आगे बढ़ना है। और अगर आप हमारे कार्यक्रम को यूट्यूब पर देखना चाहते हैं, लॉगिन कर सकते हैं YouTube dot com slash Rajya Sabha T V slash Desh Deshantar. अगर आपकी कोई राय या सुझाव है तो आप मेल कर सकते हैं D D dot Rajya Sabha T V at the rate Gmail dot com. और अब बात दर्शकों के सुझाव की। हमारे दर्शक एक हैं जय जगदीश कुमार, जिन्होंने हमारे कार्यक्रम चार साल मोदी सरकार पर हमने किया था 26 मई को। उन्होंने लिखा है कि मैं Desh Deshantar के इस एपिसोड से निराश हुआ हूं। कार्यक्रम के स्तर के लिहाज से राजनीतिक प्रतिनिधि सक्षम नहीं हैं।
हमारे दूसरे दर्शक हैं अजय यादव, जिन्होंने इसी कार्यक्रम को, जो कि 26 मई को हमने दिखाया था, उन्होंने लिखा है कि पैनल में ऐसे लोगों को ना बुलाया जाए जो दूसरे के बीच में बोलते हों, कार्यक्रम का स्तर खराब होता है। आप दर्शकों की राय बेहद अहम और कीमती है और हम बताना चाहेंगे क्योंकि मसला राजनीतिक था और जब किसी दल या फिर किसी सरकार के बारे में चर्चा होती है तो उसमें उसका पक्ष यानी राजनीतिक दलों का होना बेहद ज़रूरी है और इसीलिए हम उस, हमने उस दिन उन मेहमानों को आमंत्रित किया था। आप ऐसी राय, सुझाव, आलोचना हमें लिख सकते हैं और लिखिए ज़रूर ताकि हम अपने कार्यक्रम के स्तर को सुधार सकें। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। नमस्कार।